नमस्कार दोस्तों The GS Platform YouTube चैनल में आपका स्वागत है तो देखिए आज है Current Affair का Part 39 इससे पहले मैंने Current Affair से Related 38 वीडियोज बनाई हैं जो कि तब से बनाई जा रहे हैं जब से लिखित परिच्छा का सिलावस जारी हुआ था तो आज आपको पता ही चल गया होगा कि लिखित परिच्छा से संबंदेत गाइडलाइन जारी की गई है यानि कि परिच्छा निश्चित रूप से आयवज़त होगी और जल्दी इस चीज के बारे में आपको सभी प्रिक्रियाएं पूरी करने को मिलेगी तो वीडियो सुरू करने से पहले में आपको बता दूँ आप हमारे इस चैनल दज्जियस प्रेटफर्म को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजी साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे जिससे की आपको नई वीडियो मिल सके तो चलिए सुरू करते है करन्ट अफियर पार्ट 39 जिसमें मैंने साथ से नौ जनवरी की बीच की करन्ट अफियर को सामिल किया है तो चलिए देखते हैं आपर कौन सी कौश्चन बनते हैं जोगी important है आगे आगे आने वादी examination की दृष्टी कौन सी तो पहला question देखिए तीसरा half man cup किस ने जीता तो देखिए तीसरा half man cup Switzerland देश ने जीता है यानि Switzerland के खिलाड़ी है Roger Federer उन्होंने तीसरा half man cup जीता है ठीक है tennis से related ये cup होता है tennis खेल जो होता है उससे related ये cup होता है ठीक है तो दूसरा question देखिए golden globe award सन 2018 कहां आयोजित हुए तो ये जो golden globe award है ये film की छेतर में दिये जाते है और golden globe award का जो 2018 में जो Sanskrit था वो अमेरिका की Los Angeles में आयोजित हुआ ठीक है अमेरिका के Los Angeles में आयोजित हुआ है ठीक है दूसरा question आपको complete हुआ तीसरा question देखिए आपर नए 10 रुपई के नोट में किसका चित्र होगा तो हाली में इस चीज की गोफणा की गई है कि 10 रुपई के नए नोट में सूर्य मंदर का चित्र भी होगा ठीक है सूर्य मंदर का चित्र भी होगा तो ये तीसरा question आपको complete हो चुका है चौता question देखिए गुडिया help line किस राज में आरं होगी ठीक है गुडिया help line किस राज में आरं होगी तो देखिए गुडिया help line के बारे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये मैलाओं के सुरच्छा से संबंदित है जो कि परेसानी में मदद करेगी मैं लाओगी तो ये हिमाचल प्रदेश में नौ गठित सरकार ने इस निरड़ाय को लागू किया है ठीक है तो ध्यान रखेंगे हिमाचल प्रदेश की बीजेपी सरकार ने इस चीज की खोशना किया प्रदेश की गुड़िया हेल्पलाइन का यहाँ पे सुवारम किया जाएगा तो ध्यार न कहेंगे पांचमा प्रदेश की ये भारत के दिव्यांगों के लिए प्रतम राष्टी पार्क खाँ बनेगा तो दिव्यांगों का मतलब ये है कि सारेरिक रूप से अक्षम व्यक्ति जो होते हैं उनके लिए प्रतम राष्ट्रिय पार्क बनाया जाएगा जो कि तेलंगाना में बनेगा जो कि भारत का पहला राष्ट्री पार्क होगा जो दिव्यांगों को समर्पित होगा ठीक है तो पांचमा प्रिशन आपका कंप्लीट हुआ अगला प्रिशन देखते हैं देश का दूसरा FTII यानि Film and Television Institute of India कहां बनेगा तो देखिए दूसरा FTII आपका रोडाचल प्रदेश में बनेगा इससे पहले में आपको बता दूगी पहला FTII पुड़े में बन चुका है वो भी चल भी रहा है ठीक है तो ध्यार ना कहें कि छटमा प्रिशन आपका काफी इंपोर्टेंट है साथमा प्रिशन देखिए कि अंतराष्टी पतंग महुत्साओ कहां शुरू हुआ तो देखिए अंतराष्टी पतंग महुत्साओ हाल ही में गुजरात के अहमदाबाद में शुरू हुआ ठीक है तो काफी महत्तोपूर प्रिशन है साथमा आप्मा प्रिशन देखिए कि इस खिलाडी ने ब्रिस बेन में डब्लू टी एक हिताब जीता ठीक है नवा प्रिशन देखिए हाली में किस राज ने अपना प्रतीक चिन का अवरड किया अपना एक प्रतीक चिन उन्होंने अपनाया है ठीक है तो ये देखिए पश्चिम बंगाल ने अपनाया है ठीक है पश्चिम बंगाल ध्यान रखेंगी इसको दसना और अंतिम प्रुष्ण देखिए महला राश्ट्री मुक्यबाजी चेंपियंसिप का दूसरा संस्करण कहां आयोजित किया जा रहा है तो यह देखिए हरयाडा में आयोजित किया जाएगा महला राश्ट्री मुक्यबाजी champion ship का दूसरा subscribe तो ये देखी रहे आपके 10% जो की current affair से related थे तो मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें मैं 9, 10, 11 या फिर आगे आने वाले दिनों में current affair आपको provide कराता रहूँगा तो उमीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो को आप like कीजिए वीडियो में comment कीजिए और अंतिम बात यहीं कि आप चैनल को subscribe करना ना भूले साथी वीडियो वीडियो को share करना भी ना भूले तो मिलते हैं अगले वीडियो हम तब तक के लिए नमस्कार